दोस्तों, cutoff marks एवं answerkey आने के बाद बहुत सारे प्रश्न मन में उमड़ घुमड़ रहे होंगे। बहुत सारे दोस्तों की कई सारी कन्फ्यूजन, डाउट होंगे, मन में कुछ प्रश्न होंगे, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, ऐसे ही अनगिनत बातें होंगी। नमस्कार, पुनः स्वागत है आप सभी दोस्तों का AJB India पर। दोस्तों, आज की इस query video से आप लोगों की बहुत सारी कन्फ्यूजन, डाउट व संशय खत्म हो जाएंगे। हमारा पूरा प्रयास है कि आपको सही व सटीक जानकारी इस चैनल के माध्यम से मिले। आइए शुरू करते हैं यह विशेष query कंटेंट वीडियो को। दोस्तों, minimum qualifying marks for selection को लेकर बहुत सारे लोग उलझन में हैं। 40% की आयोग की परिभाषा को नहीं समझ पा रहे हैं। दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा समय समय पर भर्तियों से जुड़े नोटिफिकेशन से अपडेट रहेंगे तो इस प्रकार के डाउट नहीं होंगे और ना ही कोई कन्फ्यूजन होगा। जैसा कि आयोग ने कहा था कि इस भर्ती में 40% होना अनिवार्य है जनरल और OBC का तथा 35% SC ST का, तभी आपका फाइनल चयन होगा। यही अधिकांश लोग नहीं समझ पा रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आयोग Staff Nurse की भर्ती के लिए 85 नंबर का ऑब्जेक्टिव लिखित परीक्षा कराता है। इस बार माइनस मार्किंग भी रखी गई तथा 15 नंबर का वेटेज देता है। जो UPNHM में कार्यरत Staff Nurse हैं, एक वर्ष का 3 नंबर, जो कि अधिकतम 5 वर्ष अर्थात 15 नंबर। फाइनल सिलेक्शन लिस्ट 85 + 15 बराबर 100 के हिसाब से बना है। अब आप 100 का 40% निकालेंगे तो 40 नंबर हुआ तथा 35% का 35% नंबर हुआ। चूँकि इस भर्ती में फ्रेश कैंडिडेट्स तथा UPNHM in service candidates दोनों रहते हैं, तो प्रारंभिक शॉर्टलिस्ट जो बनाई गई थी उसमें जनरल OBC के सभी अभ्यर्थियों का 85 में 40% निकाला गया तथा SC ST का 85 में 35% निकाला गया, ताकि फ्रेश कैंडिडेट्स को कोई फर्क न पड़े। इस नियम से लगभग 20,000 अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया था। फिर इन शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स में जो 85 तथा 85 + 15 में जनरल OBC 40 या इससे ऊपर मार्क्स पाए हैं और SC ST में 35 या इससे ऊपर मार्क्स पाए हैं, उन सभी का सीट के सापेक्ष सिलेक्शन हुआ है। यही 40% मानक क्राइटेरिया को पूरा नहीं कर पाने के कारण सीटें रिक्त रह गई हैं। 2017 वाली भर्ती में भी ऐसे ही सीटें रिक्त हुई थीं।
जो 2021 भर्ती में जोड़ी गई हैं। अब 2021 की खाली सीटें अगली आने वाली भर्ती में जोड़ दी जाएंगी। मेल कैटेगरी में कोई सीट खाली नहीं है, जबकि महिला कैटेगरी में लगभग 2000 के आसपास सीटें खाली हैं। दोस्तों, जो अभ्यर्थी दूसरे स्टेट के होते हैं, चाहे वह जनरल हों, ओबीसी हों, एससी, एसटी या अदर, उनको जनरल में ही काउंट किया जाता है प्रदेशीय स्तर भर्तियों में। यही नियम सभी राज्यों में है। अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए एक फिक्स कोटा होता है जो सभी स्टेट अपने स्तर से रखते हैं। इससे ज़्यादा सीटें अदर स्टेट के अभ्यर्थियों को नहीं दी जा सकती सभी प्रादेशिक भर्तियों में। अदर स्टेट की फीमेल अभ्यर्थी अपने स्टेट को छोड़कर दूसरे स्टेट में शादी करती है तो उसको आरक्षण का लाभ दूसरे स्टेट में नहीं मिलेगा। यह राज्यों पर भी डिपेंड करता है, उसके बच्चों को मिलेगा। 1990 में इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने अपने फैसले में साफ कर दिया था कि आरक्षण का लाभ व्यक्ति अपने मूल राज्य में ही ले सकता है, अन्य राज्य में माइग्रेट होकर जाने पर भी उसे आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो अब ज़रूर कर लें, लाइक व शेयर करना न भूलें। कुछ query ऐसी भी है जिसमें ये कहा जा रहा है कि उनका नंबर कट ऑफ के हिसाब से है, लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। दोस्तों, इस संबंध में हम आपको तभी कोई आइडिया या जानकारी दे सकते हैं जब आप हमें कुछ डिटेल देंगे, जैसे किस स्टेट से हैं, क्या कास्ट कैटेगरी है अर्थात जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या अन्य, जेंडर क्या है, मेल या फीमेल, तथा अपनी मार्कशीट, यह सब हमें ईमेल करिए, तभी चैनल के माध्यम से इस प्रकार की query पर कोई राय विचार दिया जा सकता है। इसका रीजन कारण यह है कि कुछ लोग झूठी र्यूमर अर्थात झूठे अफवाह भी फैला रहे हैं जो लीगल रूप से सही नहीं है। 2-4 इस प्रकार के query लोगों ने की है और जब उनसे उपरोक्त डिटेल ईमेल के माध्यम से मांगा गया है तो वे ईमेल नहीं कर रहे हैं। तो फिर चैनल कैसे माने कि सही क्या है जब तक कोई साक्ष्य नहीं उपलब्ध होगा, क्योंकि भर्तियों में झूठी अफवाहें बहुत उड़ाई जाती हैं। अगर सही बातें हैं तो ईमेल पर डिटेल सेंड करिए, हर संभव मदद का प्रयास रहेगा। आयोग को सभी साक्ष्य के साथ सूचित करिए। अगर आयोग से कोई त्रुटि हुई होगी तो आयोग सुधार कर लेगा। सीटें बहुत खाली हैं, कुछ लोग कट ऑफ को नहीं समझ पा रहे हैं तो आप आयोग की वेबसाइट से कट ऑफ देख सकते हैं। कट ऑफ के मैक्सिमम और मिनिमम मार्क्स के बीच समकक्ष या समकक्ष आपका मार्क्स है अथवा नहीं, ये मिलान कर लीजिए।
चैनल पर कंटेंट है इससे संबंधित, आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी कुछ महत्वपूर्ण uppscstaffnurse से जुड़े वीडियो के लिंक हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं। कुछ लोगों की query है डिपार्टमेंट चेंज होंगे या नहीं, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि सभी के मार्क्स के हिसाब से व चॉइस के हिसाब से अलॉट हुए हैं, आपको सेलेक्ट किया गया है। कुछ लोग कट ऑफ के नंबर के अनुसार मिले डिपार्टमेंट को लेकर कंफ्यूज हैं, जैसे मार्क्स कम हैं और डिपार्टमेंट में ज़्यादा शो कर रहा है। ऐसी query जिनकी भी है वह एक बार सही से डिपार्टमेंट और कैटेगरी वाइज मिलान कर लें, आपके डाउट दूर हो जाएंगे, क्योंकि कट ऑफ देखने में आप मिसमैच कर रहे हैं। आंसर की को लेकर समस्या है कि कैसे देखें, तो आप आयोग की साइट पर आंसर की टैब जो कि लेफ्ट में नीचे रहता है वहां से डाउनलोड करके देख सकते हैं। मैक्सिमम लोगों की query joining से संबंधित है, कब तक होगी? दोस्तों जहां तक मेरा गेस है, मेरा अनुमान है, नवरात्र में UPPSC या फिर हेल्थ DG के द्वारा एक लिस्ट जारी हो सकती है, जिसमें सेलेक्टेड सभी अभ्यर्थियों की डिटेल रहेगी जिन्होंने DV कराया था। इस लिस्ट में उन अभ्यर्थियों के नाम के सम्मुख कॉलम में दस्तावेज या कारण मेंशन हो सकते हैं जो एक्सटेंशन समय समाप्त होने के लास्ट डेट तक नहीं जमा किया होगा, जो डॉक्यूमेंट DV के समय अपूर्ण रहा होगा। दूसरी बात यह कि इसके बाद या 1-2 दिन में डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस मांगा जाएगा, जो कि DG health की वेबसाइट पर ऑनलाइन करना होगा, जैसा कि पूर्व की भांति में हुआ था। इसके लिए संभवतः एक सप्ताह या 8 से 10 दिन का समय दिया जाएगा। ये सब प्रक्रिया 10 से 20 अप्रैल तक हो जानी चाहिए। इस हिसाब से 20 से 30 अप्रैल तक ज्वाइनिंग लेटर दिया जा सकता है। एक अनुमान है कि ज्वाइनिंग 20 से 30 अप्रैल के मध्य या फिर 25 अप्रैल से 10 मई के मध्य हो सकती है। ज्वाइनिंग लेटर को लेकर अभी क्लियर नहीं हूँ मैं कि ज्वाइनिंग ऑनलाइन होगा, CMO के माध्यम से दिया जाएगा या फिर स्वयं मुख्यमंत्री महोदय के हाथों दिया जाएगा। जल्द ही यह भी क्लियर हो जाएगा। बहुत सारे दोस्त वेटिंग लिस्ट को लेकर भ्रमित हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश सीधी भर्तियों में प्रायः रिक्त सीट अग्रणीत करता है, अर्थात जो सीटें खाली रह जाती हैं उसको आने वाली अगली भर्ती में जोड़ देता है। 2017 वाली भर्ती की खाली सीटें इस भर्ती में जोड़ी गई थीं, अतः वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी। कुछ लोगों का डाउट है कि कट ऑफ जो है उतना ही रहेगा या फिर घटेगा या बढ़ेगा। दोस्तों ये फाइनल कट ऑफ है, रिक्त सीटें अग्रणित कर दी गई हैं, अतः कट ऑफ पर कोई असर नहीं पड़ेगा। दोस्तों अगर कोई query है आपकी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, पूरा प्रयास रहेगा सॉल्व करने की। कैसा कंटेंट आपको चाहिए यह भी कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल का पूरा प्रयास रहेगा उस कंटेंट से संबंधित वीडियो लाने का। कमेंट बॉक्स में आप सभी का स्वागत है। जय हिंद, जय भारत।